दोस्तों, आज मेरे पास है fastrack की smartwatch और इसकी मैं आज आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। साथ में इसको इंस्टॉल कैसे करना है और फ़ोन के साथ कनेक्ट कैसे करना है उसकी जानकारी भी मैं आपको इस वीडियो के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास यहाँ पे fastrack की smartwatch है जिसकी मैं यहाँ पे देखिए अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो हमें रिसीव हुआ है बॉक्स के अंदर, एक तो हमारी smartwatch है, साथ में उसका एडेप्टर है और मैनुअल हमें रिसीव हुआ है। तो ये अनबॉक्सिंग है हमारी smartwatch की। तो अब हम इसको कैसे कनेक्ट करेंगे मोबाइल के साथ, उसकी जानकारी भी हम इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, बात करते हैं आमतौर पे जो आपकी जो भी smartwatch होती है उसमें जो आपका पावर बटन से ही आपका यहाँ पे फर्स्ट टाइम में आपका smartwatch स्टार्ट होती है। लेकिन fastrack के अंदर ये नहीं है। fastrack के अंदर फर्स्ट टाइम आपको चार्जर कनेक्ट करना होगा, उसके बाद ही आपकी smartwatch स्टार्ट होगी। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे चार्जर्स के साथ अपना यहाँ पे smartwatch को कनेक्ट कर लेता हूँ। और देखिए दोस्तों, smartwatch जो हमारी कनेक्ट होती है वो लेफ्ट टू राइट नहीं होती, तो चार्जर आपको राइट साइड से लगाना है और राइट साइड से लगाने के बाद आपका चार्जर यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए पावर आते ही हमारा smartwatch यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। अब हमें इसको कनेक्ट कैसे करना है अपना स्मार्टफोन के साथ या फिर अपना कोई भी फ़ोन के साथ आप कनेक्ट करना चाहते हैं, उससे कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो इसके लिए देखिए आपको करना क्या है, जैसे हमारा यहाँ पे smartwatch स्टार्ट होती है तो यहाँ पे देखिए आपको स्कैन कोड मिल जाएगा। इसको स्कैन करके हमें यहाँ पे जो हमारी ऐप है fastrack की उसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, जिसके बाद हम स्मार्टफोन को अपना smartwatch के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। या फिर आपको जाना है प्ले स्टोर के ऑप्शन में, प्ले स्टोर के ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेनी है fastrack ऐप को, जो कि आपको नेम से मिल जाएगी fastrack रिफ्लेक्स वर्ल्ड ऐप। इस ऐप को आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो जल्दी से मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और फिर इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो देखिए fastrack ऐप मेरी यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है, इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ परमिशन को अलाउ करना होता है। तो यहाँ पे देखिए आपको साइन अप का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको साइन इन कर लेना है। तो इसके लिए देखिए आपको कुछ परमिशन यहाँ पे अलाउ करनी है, जिसको आपको टर्मिशन एक्सेप्ट करके आपको सारी परमिशन को यहाँ पे अलाउ कर लेना है। इसके बाद देखिए बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के ऑप्शन को स्किप कर लेना है। इसके बाद देखिए आपको लॉगिन करने के लिए ऐप के अंदर यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन मिलता है मोबाइल नंबर का, तो आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है और फिर सेंड ओटीपी के ऑप्शन क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, इसको आपको ओटीपी का ऑप्शन फिल करके आपको कंफर्म कर लेना है। इसके बाद देखिए आपको कुछ परमिशन के ऑप्शन मिलेंगे, तो आप जो जो परमिशन यहाँ पे अलाउ करना चाहते हैं उसको अलाउ कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं अपनी सारी परमिशन को यहाँ पे अलाउ कर लेता हूँ। अलाउ करने के बाद देखिए आपके सामने स्कैन का ऑप्शन आ जाएगा। तो अब हमारे जो smartwatch के अंदर यहाँ पे जो स्कैन कोड शो कर रहा था उसको हमें यहाँ पे स्कैन कर लेना है अपनी ऐप के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए स्कैन कोड को स्कैन करने के बाद आपका जो smartwatch है आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो मेरा यहाँ पे smartwatch है वो यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। इसके लिए मैं देखिए smartwatch में हमें ओके ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही देखिए हमें अलाउ कर लेना है परमिशन को। तो देखिए यहाँ पे जो हमारी smartwatch है वो पेयर्ड हो चुकी है सक्सेसफुली। अब यहाँ पे देखिए आपको कुछ परमिशन मांगी जाती है, तो यहाँ पे मैं परमिशन देता हूँ, उसको अलाउ कर लेता हूँ।
इसके बाद देखिए थोड़ा वेट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि जो हमारी ऐप है फर्स्ट टाइम जो ऐप आप कनेक्ट करेंगे वो आपकी अपडेट की जाएगी। तो यहाँ पे मैं अपडेट कर लेता हूँ अपनी ऐप को जल्दी से। तो यहाँ पे देखिए जैसे मेरी अपडेट हो रही है यहाँ पे ऐप, तो मोबाइल जो हमारी smartwatch है उसके अंदर भी शो कर रहा है कि जो कितनी परसेंटेज हमारी यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है हमारी smartwatch की ऐप जो अपडेट हो रही है। तो यहाँ पे देखिए हमारी ऐप यहाँ पे अपडेट हो चुकी है सक्सेसफुली। अब हमें थोड़ा वेट करना होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं वेट कर लेता हूँ। तो ऐप सक्सेसफुली अपडेट होने के बाद अब आपके सामने आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको नेम पूछा जाएगा, तो आपको अपना नेम फिल कर लीजिएगा। इसके बाद आपका जेंडर पूछा जाएगा, तो जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा आप अपना। इसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेनी है और उसके बाद आपको कंटिन्यू ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे जिसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपका स्लीप गोल क्या है, कितने टाइम बाद आप सोना चाहते हैं, आपका यहाँ पे मल्टीपोर्ट का आपका क्या ऑप्शन क्या है, कितने स्टेप चलना चाहते हैं, उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको परमिशन दे देनी है, अलाउ करने का ऑप्शन आता है, तो कुछ परमिशन आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हम आ जाएंगे अपनी fastrack की ऐप के होम पेज पे, जहाँ पे देखिए आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो smartwatch के साथ आपने कनेक्ट की, जिन परमिशन को आपने अलाउ किया है, इसमें आपके स्टेप कितने चलते हैं, आप आपका गोल क्या है, सब कुछ आपको यहाँ पे मेंशन होगा। साथ में देखिए दोस्तों अब आपका जो यहाँ पे smartwatch है वो आपके फ़ोन के साथ यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। और अब अगर आपको यहाँ पे कुछ चेंजेस करना है तो देखिए आप देखिए बॉटम में आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा और smartwatch का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें जाके आप सेटिंग के अंदर जो भी आप सेटिंग करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। जिसमें देखिए आप अपना जो डायल पैड है आपका smartwatch का, उसमें जो स्क्रीन आ रही है उसका यहाँ पे स्क्रीन को चेंज कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा smartwatch हमारे स्मार्टफोन के साथ यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। किस तरह से कनेक्ट करना है सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। Thank you.